रो रही थी मतलों उसकी नीटू की ममी विदाई के टाइम पे तो उसने अपनी उस आंटी को प्रोमिस किया कि आंटी मैं ना लक्षमन दोनों दो भाई है तो उसमें यह लड़की में को दिखाई दी तो कुल मिला के यह है कि जो नीटू है अपनी स्ट्रगल से बढ़िया तर अगया तो लेट दो आपसे यह कि लोगों में किसी विशी का दिखेंट यह एलो गाई कम वेक तु आन चैनल स्वागत है आपका आज के व्लोग में सो गाईस मैंने एक अग डिसेजन लिया है मैं डेली के दो लोग चल्टक देली और एक मेंक्स मानल और बित फचमने करेंगे तो आज में अभी व्लोग में करें डीका मैं कहीं को थारी और करेंगे प्लाइऑ क्यों को अ Würea सब्सक्राइब कर एंड करेंगे तो प्रस्ट में और फुर्स्ट में थो फैं us वीजिए पर सिंवर कार्ण कार लो श्रिक है गीताfrist तो डियर मैं सक्ची बताऊ ना अपने 90% तो मैं इतनी चेंज हो चुकी हूँ कि हाँ मैं लड़की बन चुकी हूँ बट मेरी आदत है बच्पन से लेके शादी के बाद तक कि भी कि मैं हमेशा ऐसे ही बोल तो बोट चेंज आ गया है कि मैं बहुत बार बोल देती हूँ खाती हूँ आती हूँ जाती हूँ तो यह लड़की वäter में बट मुझे अच्छा लगता है और मेरी यह आदतुछ जो है और रही कौई बहुत चुब लगताँ नहीं लगती लगती ही इनका चैरा बता रहा है आपका चैरा देकी भी निरा होगा ठीक है लो तुम्हारी बिना तो मेरे ब्लोग नहीं चलते है तो तुम्हें तो आगे होना चाहिए बस दालता जिवागे ब्रश नहीं करा इसलिए नहीं फिर मॉल आएंगे न सब क्या बाई चैलेंग एक बीग हो नहीं ईके मुडवे टेमनेल्ष माना जाता था तो दिर वह माना जाता है चनकी टेमनेश का बहुत्ए टेव भी हो हूं यह हिस वेरी लगए क्योंकि मैं इनको मिल गई क्वाइऑ आप पहले के नहीं भी अ्युक्त पहले कर टाम पास्ट हिक है एक आप में हमारी शादी होगी एक साल हो गया तो मतलब हो करो कम काम काम करो रेष्ट लेट जाया करो बेबी को कोशकर दो कमपरडेवल फील होगा बस मेरा सजेशन आगे आपकी मत्री तो डियर मैं रेस्ट क्या बताऊं 24 गंते होते हैं दिन में हाँ तो यह कर देती है हाफते हाफते दो कर देती है रोज पौम अर्टी अ अफटे दो पर जो में दो हाँ तो यह कुन है जी रूची का भासकर हैप्पी न्यूएर बहुत और थाइंक यू सो मच टियर आपको भी हैप्पी न्यूएर एंड अंजली दिव्या दिव्यान स्तवर दीदी देशी घी मत खाना और सब कुछ खा लेना मैंने नहीं खाया था पर फासफ्ट बहुत खाया था फासफड बहुत खाया था फिर भी नॉर्मल डीवरी वरे अनुए हैप्प मेरे बंड का दिया जब्बी मैं खाना खाती हूँ तो देखती हूँ पहले ये देखते हैं कि घी तो नहीं खाया गी तो नहीं डाला आदेच मजली डोक्टर ने जैसे तो एक बार में चल जाता है, यह खिला देता है, बाकी उनके कही परी चलती है, मैं दूम हूँ ना, मैंने इसी लिए, यह मैंने पर्मानेंट मान दया है, मैं दूम बडी टेडी है, यह सीधी नहीं हो ली ना, आप से, मारे गूसा की सीधी कर दूम, शाट आप ची, ति, तु एख में से हमिल नोकर कर देख घूह है तो हुआ तुम नोकर हुँ ही तो मैं भी नोकर पती तो नोकर ही होता है नहीं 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 हमादुर। किसारी करानों पर है नहीं कराना ही हिए था को हमेशा। कि 10 टी टो आकल करनाना है कि मैं गुरू हूँ नहीं यह खुद भी शीख रहे है यार मैं सीख रहा हूँ पर मेर को इस बता हो एक प्रिंसिपल होता है और एक स्कूल में टीचर होता है एक जूनियर टीचर भी होता है फिर शिश्य होते है ना तो मैं जूनियर टीचर मालना मुझे और चलो मेरे तो एक है जो जिनका नाम है यह कह रही है कि एक बात बताओ मुझे अच्छा बनने के लिए क्या करना चाहिए तो तुम्हारे कुछ भी करने से कुछ भी चीज तुम डिसीजन ले रहे हो कुछ भी कर रहे हो किसी दूसरे को तकलीफ नहों उससे तो समझ लेना कि आप अच्छे बन चुक्या हो कुछ भी करने से अगर किसी दूसरे को कोई तकलीफ हो रही है तो समझ लेना कि कही न कहीं अभी और बढ़िया बनने की जरूरत है एक एक एक्जामपल दू कैसे कि हम गाड़ी चलाते हैं रास्ते में कोई इनसान जा रहा है उसके साइड में पानी है अब हम तो गाड़ी चला रहे है सड़क पर कुछ भी है हमें उससे क्या मतलब है और हम ऐसी निकाल देंगे पानी उसके उपर जाएगा तो यह क्या हो गया हमेशायद सुधरनी की पानी चलकेगा उसके उपर जाएगा तो मैंने इसको बहुत अराम से जलाता हूं या फिर उसको पहले आगे निकलने देता हूं जहां पर यह वाली सोचागी ना कि हमारे कुछ भी करने से हमारे किसी भी डिसीजन से किसी दूसरे को कुछ नुकसान ना हो तो समझ लेना अन ब्लोक हो गया है अन ब्लोक करने के लिए भाईया जी से थोड़ा ग्यान दिला देना पर यह तो चैनल के वारे में ना अन ब्लोक किस रीजन से हुआ है कुछ लिख रहा है तो वह कुछ ना कुछ रीजन होगा ऐसा है आपने यूटूब की गाइडलाइन के अगेंस कु और कभी क्या होता है के यूटूब एक्शन लेता है मेरे चैनल पर भी स्ट्राइक अटी मेरे चाहनेवालो ने जर रखती है तो चैनल थोड़ासा डिग्रेट हो जाता है मतलब की जाती जोग में कुछ टांबाद 90 जा चैनल ठीक हो जाताए पर उसमें भी यूटूब की ग या फिर किसी की वीडियो कोई करके डाल दी या फिर हमने इसे बाइब करके डाल दी तो उसमें क्या होता है उसमें सिर्फ राती है या फिर तुम्हारी चैनल पर कोपिराइट आजाएगा बढ़ कुछ ऐसी चीज़ एक देता हैं कि जो यूट्यूब के असलेवर से ही बहार ह तो यह ऐसी चीज़े हैं कि यूटिब बख्षेगा नहीं कोई भी है सिदक खतम चैनल उसके बाद तुम्हाद नहीं मिलेगा इस चैनल को तुम चला सको तो कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है शायद किसी दूसरे का एज़िटिस कंटेंट डाल दिया होगा कर रहा? मैं भाएं नहीं तो यह बहुत सारी हैं किस बखा हुआ है खाष मेरे में बखाए है तो यूटियोब फिलोग पुला कर देता है तो व्लॉग ही है अग्या कमेंट आदे पियूश के नाम से दिधी आपकी आध बहुत प्यारी है आप मेरा नाम लेना थोक में RAKA थो प्यारी आवाद होती है यह कोई प्यारी आवाद होती है यह कुछ से साइलेंट हो गोलें नहां थे नहां थाइड प्लिस नेक्स व्लोग मेरा नाम लेना थांक यह क्या है सुर्भी राजबूत है दी मैंने फिर्स्ट टाइम कमेंट कराया आप दोनों बहुत अच्छे हो भाईया बहुत ही बाते करते हैं और डांस भी बहुत अच्छा करते हुए चार स्टैप का डांस लोगों ने बड़ा पसंद किया है यह बहुत शुकरवाणी बात है अगर आठ आते तो बता है न का हो जाता है अनीश जी की नोज तो खांडानी नोज है तो कोई भी उनकी नोज को कुछ नहीं करेगा अब तो मुझे आपके बेबी को देखने के लिए तीन मंत का वेट करना पड़े रहे गए प्रीची बस तीन मंत में क्यूट साली तल्बन आएगा आएगा उसके बाद वीडियो देखने में और भी जादा मजा आएगा अचाहिए यह जानते होंगे क्योंकि मेरे ताहु चाचा किसी को देख लेना ऐसी नाग है सबकी तो वैसे ना एक कमेंट थी मैंनों को स्क्रीन अचाहिए बड़ी अच्छी लगती थी उनका व्लौक देखने में भी बड़ा मजा आता था तो यहां नजर लगा दितुन में अब जैसे सुनने को आ रहा है उनकी फैमिली इस्ची चल रहे हैं फैमिली में बट जब भी जैसे मैं इसका बड़ी व्लोक देखते इस्ची व सब ना उन्हों के बारे में वीडियो बना रहे हैं तो आप भी अपना अपीनियों किया शेयर कुरूं जब तक हमें दोनों पहलों कि बात नहीं पता हम कौन होते हैं भी उपिनियों करने वाले सब्सक्राइब मैं दूर्स तुम बाद में मुझे बोलो, तुम स्टार्ट करो जिम्तक, हम को में भी opinion share करने वाले, ऐसा कोई बताओ, एक practical चीज सोचो, कि ऐसा कोई परिवार मना जिसमें कोई इशू नहीं है, हर परिवार में इशू है, हर कहीं कि यार इंसान है, अगर इंसान में अगर 10 लोग हैं या पर 5 लोग हैं, हर किसी का दिमाद अलग तरीके से manufactured हैं, मतलब कि उनकी सोच अलग है, तो ऐसा नहीं हो सकता कि किसी परिवार में इशू नो और भगवान ने अमारे साब बहुत तगड़ी गेम खेली है, उन्होंने बनाए इस तरीके से, कि एक सुखी जिंदी की वही जी सक तो इसी चीज में फसा रहेगा, सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, तो मेरे हिसाब से, देखो मैं भी देखता था, मैं सही बिताओ ना, YouTube पर मैं एक ही वीडियो देखी थी, मैंने जब मैंने परीत को बोला था, कि देखो मेरे को बढ़िया लग रहा है चीज, उस ताइम पर म पचास मिलियन से जादा राइट, उनकी भी इतनी वीडियो गारे थी वो, जिसमें वो लड़का एक है, देवर, वो कहता है कि मुझे मैं लक्षमन की तरह रहूंगा, भावी, मुझे आपके निशान चाहिए, पैरो के, और इस तरीके से, मतलब वीडियो थी वो, आंटी र लक्षमन, दो भाई है ना, दो देवर, लक्षमन और भरत बनके रहेंगे, भावी को कभी रोने नहीं देंगे, दिक्कत नहीं आएगी भावी पे, तो शायद आपने भी वीडियो देखे होगी, तो उसकी टी-शिर्ट पे उतने अपनी भानीतू के पैर लिये ते, और बो सब्सक्राइब कर देता हूँ, जास वाला लगा है, तो अबिसली लोगों के उस वीडियो पर बहुत बढ़िया बढ़िया कमेंट थे, और सेम जैसा कमेंट क्यार, ऐसा परिवार मिलना चाहिए, मैंने देखा है, मतलब परिवार कितना अच्छा है, तो गुन मेला के देख जो लडगा था, तो उसको मरते दम तक निवाओ, जुबान एक ऐसी चीज होती है, आप सोचोगे कि आज के ताइम में नहीं है, बट हकीकत में यह आज के टाइम में हमें फॉलो करनी होती है, तो या तो किसी चीज को कहों मत, या फिर बढ़िया तरी किसे निवाओ, और द में जिसमें कोई प्रॉब्लम ही ना हो, तो बाकी बात रही, वो कमेंट कैसा था के मतलब के उनके बारे में, मैं ओपीनियन दो, मतलब कौन सही है, कौन गलत है, मतलब हम, वही बढ़िया, हम केसे बता सकते हैं, बाकी मैं बता हूँ, मैं जो लडगी नहीं है, नीतू, उसक मैं अमित बढ़ाना की वीडियो देख रहा था, तो उसमें ये लडगी में को दिखाई दी, तो कौन मिला के यह है, कि जो नीतू है, अपनी स्ट्रगल से बढ़िया तरीके से इसने बहुत मैनत करी है इस लडगी ने, और जब शादी बादी हो गई है, तो उससे पहले भी फेमसी थी, और उबिसले उसके बाद होई है, जैसी बात है, मेरे हिसाब से यह है कि लोगों में किसी भी चीज का, डिजन मैटर यॉर फेमस, डिजन मैटर यॉर रिच, मैं उनका एक फैमिली का एंगल देख जाए, तो एक रिच फैमिली एंड फेमस जो लड़की है, तो क मैरे को जैसे एक चीज लगी मुझे, जीब सा फील हुआ, चलो ठीक है, मैं उसके पेरेंट्स के थरफ बोलना चाहूं कि यह बहुत सी वीडियो देखी, कि वो जैसे लड़की लगनीत की जो बहन है, लगन की जो बहन है, वो भी अपने भाई भाबी के साथ रह रही है, उस जैसे मैंने बोला न, कि चाहे मैं भी हूं, चाहे तुम भी हो, चाहे कोई और भी है, भगवान जब हमें देता है, न, तो हम इन्सान ऐसे होते हैं, कि हम उस चीज का यह बहम पाल लेते हैं, कि यह तो सायद हम special हैं, हमने यह सारी चीजे करी हैं, तो मैं इस चीज का वो जब हमें भगवान बनाता है जादा पैसा कमाने लाइक जब हमें बनाता है भगवान के हाँ यह इस चीज में बड़िया तरक्की करेगा जब नाम देता है हमें तो हमेरा किसी भी चीज पर ना एक नेगेटिव घमेंड कभी नहीं पालना चाहिए क्योंकि हम यह सोच लेते है कि शायद मैं special हूँ शायद मुझमें सारी qualities हैं बट basically वो तुम्हें एक reason के लिए दी थी अब उस reason में चाहतो है तुम समझ जब के यह तुम्हारे पास तबी तक रहने वाली है जब तुम लाइफ को समझ गई कि हां तुम्हें इस पर गमंड नहीं करना है तुम्हें इसका गलती होई है और मैं समझ गया मतलब कुछ चीजों को कि कभी ना आपने special होने का या फिर जो भी उसका पापा है या फिर कोई भी है जिसने भी कोई रुपया कमाया है कभी गमंड मत करो या फिर जो नाम भी गमा रहा है जो मानले लड़की भी है नहीं तु भी है कभी है मत हम कोई नहीं होते हैं कितनी सारी बाते बोल दी किसी बोलने बाते हैं जब हमें ना पेम मिल जाता है और जब हमें लाखो लोग जानने लग जाते हैं और तो हम ना वहीं पे गलत बन जाते हैं जब हम अपनी फैमिली इशू को पब्लिकली शो करते हैं कि मेरे घर में ये चल मीडिया पर गलत बोल दिया या उनको बोल दे कि उन्होंने मेरे साथ ऐसा कर रहा या वो मेरे साथ ऐसा कर रहे हैं आपने चाहिए कि इतना पता होना चाहिए कि कि end of the day कुछ भी है हम कुछ लोगों के साथ रहे हैं हमारा बच्पन गुजरा है और बच्पन हमें हमारे मावाप थे हमारे जो भी आसपास के रिष्टे थे उन्हें के साथ हूं हुए कि end of the day हमें उन रिष्टों की इज़त करनी चाहिए भगवान बड़ा चालाग है उसने हर चीज को इस तरह के से करेक्ट करा है कि हां रिष्टों में फायदा तो फायदे से तो बने रहेंगे जैसे मैंने एक वीडियो भी हो नहीं थी वो वीडियो में मैं क्या बूल रहा ह किसी ना किसी मतलब से चल रहा है पर आप उनको निभाने की काबिल हो जाओ उसके बाद भी तो उस दिन आप बड़े हो जाते हो तो कुल्मिला क्यार मैं तो यही करता हूं जब मैंनो उनकी पहले वीडियो देखता था मैंने कभी सोचा भी नहीं था बट यही है कि सब ठीक हो जाए और ठीक हो जाए और ठीक आसी होगा हमें ही सुदरना पड़ेगा end of the day मतलब कभी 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 कोंप्रोमाइस करना जरूरी बन जाता है रिस्तों में और बस यही कहना चाहेंगे कि यह लास्ट में दुबारा फिर बोलना चाहूंगी कि कभी भी अपने रिस्तों को श हम अपने आपको प्रूफ करने लग गए ना कि हाँ भई हम तो हमने तो यह कि हमने तो वो कि तो आप उसी देंद गल्द बन जाओगी क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे भी है कि एक ही तरफा से देखते हैं कि हाँ भई यह ऐसा बोल दिये कि ठीक ही बोल दि गया है और फैमिली के इश्यूस फैमिली में ही सोल हो जाए तो बहुत अच्छी बात है तो जितना प्यार और जितना पोजिटिविटी फैला होगे उतना ही आपके लिए और सब्सक्राइब बेसिक लिए मैं आज कर जो देख रहा हूं ना शोशल मेडिया बन थोड़ा ने आज के टाइम पर तुम पर इतनी अच्छी क्वालिटी है शोशल मीडिया की अगर आप सच में अच्छे हो ना अगर आप अच्छे शिक्षा देते हो तो आपकी बातों को घर बैठे लाखो करोडों लोग सुन सकते हैं और वो सुधर भी सकते हैं लेकिन अलगोरिफम इस यूज करना है तो अच्छी चीजों को करने के लिए यूज करो खुशी होनी चाहिए वीडियो में जैसे मैं प्रेट के साथ जब मैंने पहले डांस की वीडियो ढाली थी तो ऐसे मतलब पहले तो कभी सोचते ही नहीं है कि शादी के बाद इस तरीके से कोई रहेगा लेकिन ऑली दानस की वीडियो डाली थी तो लोगस्तरीके से कमेंट कर रहे हैं यह क्या डेपैरेशन से ऑखया कि अच्छी है तुम कितने अच्छे तुम इतन अख्यों तो ऊच्छी और आए एसे क्योब तो उस दिन अमने डिसीजेन लिया ता मैने प्रेटने के यह अच्छी वी कर सकते हैं कि एक रियल होता है तो इस त्रीके से प्रेंस पास्ट करते हा है वही चीज अपनी और रियल सब्सक्रा कर ससकते हैं कि हमना सरहां सी मितना रहना जाते हैं कल डांस करके दिखा रही थी है, मैं तो कत्थक भी कर सकती हूँ मैंने कि मोटी सी तेरे बसकी नाप कुछ है ना तो बढ़िया लगे क्यों रोटी बना के लिया कोई ने जब एकलम से पतली हो जाओंगी ना फिल मेरे से ही चैलेंज करो तुम और कौन है मेरे पास चैलेंज करने के लिए तो लेका साइज देखा है मेरे मूँ का साइज देखा है अब गोलो मोटो लोग है तो गाइस थैंक्यू सो मच हमारी वीडियो देखने के लिए बट यार मैं एक लास्ट में एक चीज कहना चाहूंगी किसी के साथ हम आज का व्लोग यहीं पर स्माप्त करते हैं टाटा बाई बाई साइनिंग ओपना